तो youtube earning का नया tax रूल आया है जो कि आपको जानना होगा। आपके जो टोटल अर्निंग है youtube का उस पर 24 परसेंट तक जो है आपका income tax और tax लग सकता है। और आप अगर यूएस से बिलोंग नहीं करते हो, आप यूएस के अलावा अगर दूसरे कंट्री में भी रहते हो, ठीक है, तो यह आपको 24 परसेंट तक आपको tax चुकाना पड़ सकता है। अर्निंग पर youtube उसको deduct कर सकता है, काट सकता है, ठीक है। पहले क्या था कि youtube में अगर आप यूएस से बाहर दूसरे कंट्री में रहते थे तो आपको tax information सबमिट तो करना होता था, लेकिन tax youtube नहीं काटता था। लेकिन अभी जो है youtube जो है 24 परसेंट तक आपके पूरे अर्निंग का काट सकता है। लेकिन इसमें भी कुछ नियम है, रूल्स हैं, जो अगर आप जान लोगे तो आपको इतना tax देने से छुटकारा मिल सकता है। तो वो चीज़ मैं स्पष्ट करना चाहता हूँ, चलिए मैं बताता हूँ। देखिए, एक youtube से ऑफिशियल मेल आया है, इसमें आपको सारा जानकारी दिया गया है। ये पूरा इंग्लिश में मेल है, मैं आपको बहुत ईजी लैंग्वेज में समझा देता हूँ ये क्या है। तो अभी जो है यूएस से बिलोंग नहीं करते हो तो आपको 24 परसेंट तक आपको tax लग सकता है आपके पूरे अर्निंग, youtube earning का, ठीक है। आपको जो है यहाँ पर 31 मई से पहले अपना tax information जो है Google Adsense अकाउंट में सबमिट करना होगा, ठीक है। अगर आप नहीं सबमिट करते हो तो आपको जो है 24 परसेंट का जो है tax लग सकता है पूरे अर्निंग का, ठीक है। अगर आप सबमिट कर दोगे तो youtube को मालूम चल जाएगा कि आपका कितना tax कटना चाहिए। इसमें भी कुछ अलग-अलग नियम है जो मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। आपका जो है जून से लगता है यहाँ पर कटना स्टार्ट हो सकता है, ठीक है, जो कि यहाँ पर टाइम भी मेंशन किया गया है। एक मेल और भी आ सकता है आपको जिसमें आपको tax information देने के बारे में बोला जाएगा, उसके बारे में भी मैं video बनाऊंगा कैसे उसको सबमिट करना है। Google का अपना यूएस का, जो Google तो यूएस से बिलोंग करता है तो अपना उनका नियम है वहाँ का, चलो उसको फॉलो करते हैं। लेकिन जान लीजिए है कि यहाँ पे हेल्प सेंटर का एक लिंक दिया है, मैं इसको क्लिक करता हूँ। स्पष्ट रूप से इसको समझना आपके लिए बहुत जरूरी है, अगर नहीं समझोगे तो फिर बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा। थोड़ा सा नीचे आने पर एक मैं यहाँ पर एक फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है, how will this affect my YouTube on YouTube, my income on YouTube, ठीक है। तो फिर मैं इस चीज़ को अगर समझा दूंगा तो आपको पूरा डिटेल समझ में आ जाएगा, ठीक है, वो चीज़ मैं समझा रहा हूँ। चीज़ समझ लीजिए कि अगर आप, मैं india का हूँ तो india का बात बताता हूँ, सभी कंट्री में ये लागू हो जाएगा। india में मान लीजिए कि आप youtube चैनल चला रहे हो, आप क्रिएटर हो, आपको टोटल जो महीने का इनकम जो आ रहा है वो है आपका एक हज़ार डॉलर आ रहा है, ठीक है, जिसमें से आपका सौ डॉलर जो है मान लीजिए कि वो आपका यूएस से आ रहा है, मतलब यूएस के लोग आपके वीडियो वॉच करते हैं, अमेरिका के लोग आपके वीडियो को वॉच करते हैं, या फिर आपके साथ सुपर चैट आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। तो मान लीजिए कि आपका सौ डॉलर जो है यूएस से आ रहा है, ठीक है। तो अब इसमें तीन केस बन, केस जो है यहाँ बनता है, जो कि मैं आपको समझाना चाहता हूं। अगर आप tax information सबमिट नहीं करते हो 31 मई से पहले तो उस केस में क्या होगा कि 24 परसेंट टोटल अर्निंग का 24 परसेंट जो है आपसे लिया जाएगा। मतलब एक हज़ार डॉलर है तो 240 डॉलर तो आपका केवल tax में ही चला जाएगा, बहुत बड़ा अमाउंट ये चला जाएगा। तो इससे बचने का क्या तरीका है ये मैं आपको बताता हूँ। तरीका ये है कि अपना tax information जो है Google में जाके Google Adsense अकाउंट में आप सबमिट करें। इसमें क्या होगा कि अगर आपका जो है यूएस के साथ जो india का tax रिलेशनशिप है, ट्रीटी है, जो भी पार्टनरशिप है, उसके अकॉर्डिंग जो है आपका जो है tax केवल 15 यूएसडी कटेगा। मतलब कि कहाँ 240 यूएसडी और कहाँ 15 15 क्यों कटेगा? क्योंकि आप tax information सबमिट कर चुके हो और चूंकि 100 डॉलर यूएस से है तो केवल यूएस में जो कमा रहे हो केवल उसके ऊपर में ही tax आपको लगेगा। तो चूंकि india और यूएस का दोस्ती है और उसमें tax का जो है पार्टनरशिप है तो आपको केवल 15 percent tax लगेगा, वो भी वो भी आपका यूएस के इनकम पर, ठीक है। तो 100 डॉलर का 15 परसेंट हुआ तो 15 डॉलर, ठीक है। अब यहाँ पर एक नीचे तीसरा केस ये है कि यहाँ पर यहाँ पर जो है तीसरा केस में आपको 30 डॉलर लगेगा। कब लगेगा? अगर india और यूएस के बीच में tax का पार्टनरशिप ना हो, ट्रीटी ना हो, कोई दोस्ती ना हो, उस केस में आपको 30 परसेंट देना पड़ सकता है। मतलब कि जो यूएस से आप कमा रहे हो 100 डॉलर, उसका 30 परसेंट मतलब 30 डॉलर आपको यहाँ देना पड़ सकता है। लेकिन खुशी की बात है कि भाई india और यूएस में दोस्ती है और अच्छा एक रिलेशनशिप है tax का, तो आपको 15 परसेंट यहाँ देना होगा, ठीक है। लेकिन tax information आपको सबमिट करना, अगर नहीं करते हो तो फिर भैया आपको 24 परसेंट टोटल अर्निंग का लगेगा, चाहे वो india से करो, नेपाल से करो, पाकिस्तान से करो, चाहे कहीं से भी करो, फिर आपका बहुत बड़ा अमाउंट दो सौ चालीस डॉलर आपको देना पड़ सकता है। इसलिए इकतीस मई से पहले जो है अपना tax information जरूर सबमिट कर दीजिए Google को, ठीक है। उसका भी तरीका मैं आपको बता दूंगा वीडियो में, आप कमेंट कीजिएगा, नहीं भी कीजिएगा फिर भी बताऊंगा, लेकिन कमेंट कीजिएगा तो जल्दी बताऊंगा। कहने का मतलब है कि आपको 24 परसेंट तब लगेगा जब अपना tax information 31 मई तक आप सबमिट नहीं करोगे। अगर सबमिट कर दोगे तो फिर आपका 24 परसेंट नहीं लगेगा। यूएस से जो पैसा आप कमाओगे वहाँ के व्यूअरशिप से, केवल उसका ही जो इनकम होगा उसका 15 परसेंट या 30 परसेंट लगेगा, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, ठीक है। मेरा Google Adsense का ट्रेनिंग वेबसाइट है, इसको नोट कर लीजिए। अगर आप चाहो तो मेरे ट्यूटोरियल्स को परचेज कर सकते हो Google Adsense का, ये आपकी मर्जी है, ठीक है। यहाँ पर how to buy AdSense tutorial का है लिंक, इसको आप क्लिक कर सकते हो, इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ मिल जाएगा। धन्यवाद।